Hello friend, welcome to the PK tutorial. Today we'll discuss about what is the inner join in R. So R studio में आज हम inner join पढ़ेंगे। तो इससे पहले वीडियो में हमने पढ़ लिया था कि लेफ्ट जॉइन कैसे लगाते हैं, फिर हमने पढ़ा राइट जॉइन कैसे लगाते हैं, आज हम पढ़ रहे हैं inner join कैसे लगाते हैं। तो हमारे पास में सेम dataframe है, इसके बीच में हमें लगाना है inner join. तो dataframe जो फर्स्ट है हमारी, उसमें दो कॉलम है, एम्प्लॉय कोड एंड सिटी, और dataframe सेकंड में भी हमारे दो ही कॉलम है, एम्प्लॉय कोड और सेल। तो इनके बीच में जब हम inner join लगाएंगे तो हमारा रिजल्ट क्या होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है हमारी एक नई dataframe जिसमें हमारे तीन कॉलम आ जाएंगे, एम्प्लॉय कोड, सिटी और सेल। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि इनका जो कॉलम के सीक्वेंस होते हैं वो कैसे आएंगे, लेफ्ट टेबल के पहले कॉलम आएंगे और उसके बाद में राइट टेबल के कॉलम आएंगे। तो क्या क्या आ जाएंगे, एम्प्लॉय कोड, सिटी और उसके बाद में हमारा आ जाएगा सेल। तो inner join क्या करता है, दोनों टेबल के बीच में जो कॉमन रो होती है उसको हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे ले लेगा। क्या होता है कि जैसे dataframe फर्स्ट में हमारी बी है और बी के अंदर सिटी हमारी आती है टी टू, वैसे ही हमारी dataframe सेकंड के अंदर भी बी है और उसके अंदर हमारा है सेल का कॉलम जिसकी है वैल्यू 50। तो इसमें क्या करेगा, ये सिर्फ एम्प्लॉय कोड बी को उठाएगा क्योंकि ये दोनों dataframe के अंदर कॉमन है, और इसके आगे इन दोनों की एंट्री लिख देगा। जैसे इसकी सिटी टी टू है और इसकी सेल हुई है 50 रुपए की। तो इसको अगर हमें अच्छे से समझना है तो इसको हम एक्सेल में और समझेंगे। दोस्तों ये हमारी दो dataframe है, data frame first and data frame second. दोनों के बीच में लगाया मैंने inner join. Inner join लगाने के बाद में दोनों dataframe के बीच में जितने भी कॉमन रोज होंगे वो आ जाएगी हमारी यहाँ पर, और जो कॉलम का सीक्वेंस होगा वो होगा हमारा लेफ्ट टू राइट साइड में। तो इस तरीके से हमारी ये नई dataframe बन जाएगी जिसका नाम मैं दे देता हूँ डी एफ। तो डी एफ हमारी नई dataframe है जिसके अंदर हमारे छह कॉलम है। चलिए देखते हैं RStudio के अंदर इसका कोड कैसे लिखा जाएगा और कैसे हम दो dataframe के बीच में inner join लगाएंगे। तो ये हमारा RStudio है, इसके बीच में हमें दो dataframe को इंपोर्ट करवा लेना है। ये dataframe फर्स्ट हो गई हमारी और ये dataframe सेकंड हो गई। dataframe फर्स्ट का हमारा नाम है एम्प्लॉय फुल डिटेल के नाम से और dataframe सेकंड का हमारा नाम है अदर डेटा के नाम से। तो इनके बीच में जो कॉलम है हमारे वो सेम वही है जो कि मैंने आपको एक्सेल के अंदर दिखाए थे। अब इनके बीच में मैं लगा देता हूँ inner join. Inner join लगाने के बाद में हमारा रिजल्ट आएगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए एक पैकेज इंस्टॉल करना होगा डीप्लायर, और इस लाइब्रेरी को हमें कर देना है रन। रन करने के बाद में हमें डीएफ नाम से एक नए डेटा फ्रेम बना लेना है और उसके बाद में लगाना है हमें inner join. Inner join लगाने के बाद में हमें सबसे पहले फर्स्ट डेटा फ्रेम का नाम लिखना होगा और उसके बाद में हमें सेकंड डेटा फ्रेम का नाम लिखना होगा, जिनके नाम है हमारे employee full detail and other data. इसके बाद में इन दोनों डेटा फ्रेम के कॉलम के नाम आ जाएंगे। तो कॉलम के नाम आने से पहले आएगा comma by is equal to C, और कॉलम के नाम जो हैं जो हमारे कॉमन है दोनों डेटा फ्रेम के बीच में, उनके नाम हम लग, लिख देंगे इज इक्वल टू लगा करके और डबल कोट के अंदर। तो इनको मैं रन कर देता हूँ तो हमारे इन्वायरमेंट में एक नया डेटा फ्रेम बन जाता है डीएफ के नाम से। डीएफ हमारा नया डेटा फ्रेम है जिसके बीच में हमारे छह कॉलम आ गए हैं, employee code, first name, last name, salary, gender और सिटी, और इनकी जो टोटल रोज है वो 14 है। तो ये टोटल जो हमारी रोज आई है वो दोनों डेटा फ्रेम के बीच में जो कॉमन थी हमारी वही आई है। तो इस तरीके से हम अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को अगर वीडियो समझ में आ गई है कि कैसे हम दो डेटा फ्रेम के बीच में inner join लगा सकते हैं, तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए हमारे सब्सक्राइब, जिससे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिए, जिससे और लोग भी आर सीरीज के साथ में हमारे साथ जुड़ सकें। और अपनी मेल आईडी को सेंड कर दीजिए हमारी इंस्टाग्राम पर, जिससे स्टडी मटेरियल मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट कराता रहूँ। Thank you very much, keep watching.